StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. European travellers in medieval India. Welcome to StudyIQ IAS. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, भारत के cultural heritage, economic prosperity, philosophy, spirituality और आर्ट एंड क्राफ्ट से अट्रैक्ट होकर मध्यकाल में बहुत से European trader and travellers Bharat की ओर खींचे चले आए थे। इन यूरोपियन यात्रियों ने भारत में विजयनगर और बहमनी राज्यों के साथ-साथ माइटी मुगल एम्पायर की भी यात्रा की थी। इन travellers के यात्रा वृत्तांतों से हमें जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब के शासनकाल की जानकारी मिलती है। इन European travellers में Hawkins, Thomas Roe, Bernier, Tavernier और पीटर मुंडी आदि प्रमुख हैं। इन travellers ने अपने ट्रैवल मेमोआर्स में भारत की राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक स्थिति का विस्तार से उल्लेख किया है। इन travellers के यात्रा वृत्तांत मध्यकालीन भारतीय इतिहास को जानने का एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। आज के वीडियो लेक्चर में हम भारत के बारे में इन European travellers के नजरिए को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं तेरहवीं सदी भारत की यात्रा पर आए इतालवी यात्री मार्को पोलो से। यूँ तो मार्को पोलो को उनकी चीन यात्रा के लिए जाना जाता है, परंतु चीन से वेनिस वापस जाते समय उन्होंने भारत की भी यात्रा की थी और दक्षिण भारत की हिस्ट्री को जानने के लिए मार्को पोलो के यात्रा वृत्तांत को एक इंपॉर्टेंट सोर्स माना जाता है। Marco Polo Marco Polo Venice के एक ट्रेडर थे जिन्होंने तेरहवीं सदी में सिल्क रोड के जरिए यूरोप से चीन तक की यात्रा की थी। उन्होंने ट्रैवल्स ऑफ मार्को पोलो नामक मेमोआ में अपनी यात्राओं का विवरण दर्ज किया है। मार्को पोलो ने चीन की यात्रा 1271 ईस्वी में की थी। इस समय चीन पर मंगोल शासक कुबलई खान का शासन था। चीन में लगभग 17 साल रहने के बाद मार्को पोलो भारत होते हुए सी रूट से वापस वेनिस लौट गए थे। मार्को पोलो ने 1292 ईस्वी में भारत के कोरोमंडल तट पर स्थित तंजौर के पांड्या और काकतीय राज्यों की यात्रा की थी। इस समय काकतीय राज्य में महारानी रुद्रम्मा देवी शासन कर रही थी। रुद्रम्मा देवी भारतीय इतिहास की उन गिनी चुनी महिलाओं में से एक थीं जो शासन सत्ता के शीर्ष तक पहुँची थीं। आइए अब हम देखते हैं कि 15वीं सदी में भारत की यात्रा पर आने वाले निकोलो डी कॉन्टी का भारत के बारे में क्या ऑब्जर्वेशन था। Niccolo de Conti 1420 to 1421 AD. इतालवी व्यापारी निकोलो डी कॉन्टी विजयनगर की यात्रा करने वाले पहले यात्रियों में से एक थे, जिन्होंने 1420 में देवराय प्रथम के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी। वे देवराय प्रथम को भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बताते हैं। विजयनगर शहर के बारे में उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट में बताया है कि इस शहर की परिधि 60 मील थी।
कॉन्टी ने अपनी यात्रा विवरण में विजयनगर में सती प्रथा के प्रचलन का उल्लेख किया है। कॉन्टी ने विजयनगर साम्राज्य में दास प्रथा का भी उल्लेख किया है। कॉन्टी ने कुछ ऐसे टेंपल फेस्टिवल्स का उल्लेख किया है जो आज भी कर्नाटक में मनाए जाते हैं। वे अपने ट्रैवल मेमोआ में विजयनगर में हर साल होने वाले फेस्टिवल ऑफ लाइट और फेस्टिवल ऑफ चैरियट का उल्लेख करते हैं। 1498 ईस्वी में वास्को डी गामा के आने के बाद कई पुर्तगालियों ने भारत में भी यात्रा की। इनमें से एक थे दुआर्टे बारबोसा। आइए देखते हैं भारत के बारे में बारबोसा क्या कहते हैं। दुआर्ते बारबोसा। बारबोसा भारत में पुर्तगाली बस्तियों के एक अधिकारी के रूप में 1500 ईस्वी से 1516 से 1517 के बीच भारत में रहे। इस दौरान वो कन्नानौर के पुर्तगाली कारखाने में एक क्लर्क के रूप में तैनात थे और कभी-कभी मलयालम भाषा के इंटरप्रेटर के रूप में भी कार्य करते थे। उन्होंने अपनी बुक लिव्रो दे डुआर्टो बारबोसा में विजयनगर की यात्रा संबंधी अपने संस्मरणों को संकलित किया है। उन्होंने अपनी ट्रैवल अकाउंट्स में विजयनगर के शासक वीर नरसिंह तुलुव के शासनकाल का उल्लेख किया है। उन्होंने विजयनगर को मजबूत स्टोन वॉल और पहाड़ियों से घिरा हुआ बताया है, जिसके एक तरफ तुंगभद्रा नदी बहती थी, जो नगर को एक नेचुरल डिफेंस प्रदान करती थी। बारबोसा लिखते हैं कि इन स्टोन वॉल्स के अंदर विजयनगर के राजाओं द्वारा समतल मैदान में भव्य महलों और मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। बारबोसा के बाद पुर्तगाल से आने वाले ट्रैवलर्स में प्रमुख थे डोमिंगो पेस और फर्नाओ नूनीज। आइए देखते हैं ये दोनों भारत के बारे में क्या राय रखते थे। Domingo Paes and Fernao Nuniz. पुर्तगाली ट्रैवलर डोमिंगो पेस 1520 से 22 के मध्य कृष्णदेव राय के शासनकाल में विजयनगर आए थे। उन्होंने विजयनगर के फोर्टिफिकेशन, सड़कों और बाजारों के साथ साथ हम्पी में प्रसिद्ध विरूपाक्ष टेंपल सहित शहर के प्रमुख मंदिरों के बारे में अमूल्य जानकारी दी है। विजयनगर के साइज का उल्लेख करते हुए वे कहते हैं कि इसका साइज रोम के बराबर है, जिसमें असंख्य लोग रहते हैं। विजयनगर के बाजारों के बारे में उल्लेख करते हुए उन्होंने लिखा है कि इन बाजारों में विश्व की ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो न बिकती हो। पेस ने विजयनगर एम्पायर में महानवमी फेस्टिवल में मेल एंड फीमेल वॉरियर्स के बीच रेसलिंग के मैचेस का उल्लेख किया है। पेस के बाद 1535 में भारत आने वाले फर्नाओ नूनीज घोड़ों के व्यापारी थे, जिन्होंने 1535 से 1537 के मध्य विजयनगर साम्राज्य की राजधानी में तीन साल बिताए थे। न्यूनीज अच्युत देवराय के शासनकाल में विजयनगर आए थे। न्यूनीज विजयनगर के इतिहास में विशेष रूप से रुचि रखते थे। उन्होंने अपनी ट्रैवल मेमोआ में विजयनगर एम्पायर की दक्कन के सुल्तानों और उड़ीसा के राय शासकों के साथ हुई वॉर्स का वर्णन किया है।
उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में विजयनगर साम्राज्य में महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले एक्स्ट्रॉर्डनरी ज्वेलरी, सती प्रथा, राजकीय समारोह के अवसरों पर गणिकाओं द्वारा किए जाने वाले डांस आदि का उल्लेख किया है। आइए न्यूनीज के बाद अब हम देखते हैं सत्रहवीं सदी की शुरुआत में भारत आने वाले ब्रिटिश रिप्रेजेंटेटिव विलियम हॉकिंस को। William Hawkins 1608 to 1611 AD. William Hawkins British East India Company के रिप्रेजेंटेटिव थे, जो 24 अगस्त 1608 को भारत आए थे। भारत आने के बाद 1609 में हॉकिंस ने आगरा की यात्रा की और मुगल सम्राट जहांगीर से भारत में एक ब्रिटिश कारखाना बनाने की अनुमति मांगी। आगरा में जहांगीर ने इंडियन ट्रेडिशनल हॉस्पिटैलिटी के साथ विलियम हॉकिंस का स्वागत किया। विलियम हॉकिंस ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में दो साल बिताए थे, जहाँ उसे मुगल कोर्ट को और बादशाह को करीब से जानने का मौका मिला। परंतु इंडियन सी ट्रेड पर पुर्तगालियों की हेजिमनी और मुगल कोर्ट में पुर्तगालियों की लॉबिंग के कारण हॉकिंस को सूरत में ब्रिटिश कारखाना खोलने की अनुमति प्राप्त नहीं हो सकी। हॉकिंस ने अपने अकाउंट में जहांगीर की पेंटिंग के प्रति इंटरेस्ट का उल्लेख किया है। उसने जहांगीर के अल्कोहलिज्म का भी उल्लेख किया है। जहांगीर ने उसे इंग्लिश खान के टाइटल से सम्मानित किया था। जहांगीर के कहने पर ही उसने एक अमेरिकी ईसाई महिला मरियम खान से शादी भी कर ली थी। काफी प्रयास करने के बाद जब हॉकिंस कारखाना खोलने के लिए जहांगीर से लाइसेंस प्राप्त करने में असफल हो गया तो उसने इंग्लैंड वापस जाने का फैसला किया। अनफॉर्चुनेटली 1614 ईस्वी में इंग्लैंड वापस जाते समय रास्ते में ही हॉकिंस की मृत्यु हो गई। हॉकिंस के बाद थॉमस रो 1615 में आगरा में मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में आए। Thomas Roe British emperor James first के एम्बेसडर के रूप में थॉमस रो 18 सितंबर 1615 को मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में आए थे। वे 1615 से 1618 तक तीन साल मुगल दरबार में रहे। जहांगीर के दरबार में थॉमस रो का आगमन मॉडर्न Indian history का टर्निंग पॉइंट माना जाता है। इसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के इंडियन सबकॉन्टिनेंट में सुप्रीमेसी एस्टैब्लिश करने की दिशा में पहला कदम माना जाता है। जहांगीर थॉमस रो की डिप्लोमेटिक स्किल से बहुत इंप्रेस हुआ और थॉमस का गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। रो ने जहांगीर को यह विश्वास दिलाया कि British East India Company Indian sea trade से पुर्तगालियों को बाहर निकाल देगी। इस आश्वासन के बदले में थॉमस रो जहांगीर से सूरत में कारखाना स्थापित करने के लिए फरमान प्राप्त करने में सफल रहे। इसके साथ ही उन्होंने जहांगीर से अंग्रेजों के लिए विशेष व्यापारिक अधिकार भी प्राप्त किए। रो ने अपने journal of the mission to the Mughal empire में भारत के बारे में विस्तार से उल्लेख किया है। सत्रहवीं सदी के प्रारंभ के भारतीय इतिहास पर प्रकाश डालने वाला ये एक मूल्यवान दस्तावेज है। भारत में ब्रिटिश राज्य की स्थापना में थॉमस रो के योगदान को कम करके नहीं आंका जा सकता।
भले ही उन्होंने अंग्रेजों के लिए केवल व्यापारिक अधिकार प्राप्त किए, लेकिन भारतीय उपमहाद्वीप पर ब्रिटिश नियंत्रण की शुरुआत की दिशा में यह पहला कदम था। आइए अब हम सत्रहवीं सदी में भारत की यात्रा पर आए ब्रिटेन के ट्रेडर पीटर मुंडी की ओर चलते हैं और देखते हैं कि उनका भारत के बारे में क्या ऑब्जर्वेशन था। पीटर मुंडी। पीटर मुंडी ने मुगल बादशाह शाहजहां के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी। उन्होंने शाहजहां द्वारा ताजमहल के कंस्ट्रक्शन का उल्लेख किया है। उन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत में शाहजहां के काल में पड़े भीषण अकाल का वर्णन किया है। मुगल कालीन भारत की इकोनॉमी एंड सोशल कंडीशंस का वर्णन करते हुए पीटर मुंडी लिखते हैं कि मुगल काल में सामाजिक और आर्थिक असमानता चरम पर थी। उनके अनुसार शाहजहां के शासनकाल में किसान दयनीय स्थिति में थे। भारत के बारे में उनका जनरल ऑब्जर्वेशन यह था कि भारत एक अमीर देश है, लेकिन इसके लोग सामान्य रूप से गरीब थे। सेवनटीन्थ सेंचुरी में भारत आने वाले European travellers में अगला नाम फ्रेंच ट्रैवलर टेवर्नियर का है। आइए देखते हैं उनका भारत के बारे में क्या ऑब्जर्वेशन था। जॉन बप्तिस्ट टेवर्नियर सत्रहवीं सदी के एक फ्रेंच ट्रैवलर और जेम्स ट्रेडर थे। टेवर्नियर ने 1630 और 1668 के बीच छह बार ईरान और भारत की यात्रा की थी। उनकी भारत से होने वाले गुड्स ट्रेड में विशेष रुचि थी। अपने ट्रैवल अकाउंट में उन्होंने भारत की व्यापारिक स्थितियों की तुलना ईरान और ऑटोमन टर्क एम्पायर के साथ की है। 1638 से 1643 ईस्वी के बीच अपनी दूसरी यात्रा के दौरान उन्होंने गोलकुंडा और आगरा की यात्रा की। आगरा में उन्होंने मुगल बादशाह शाहजहां से उसके दरबार में मुलाकात की थी। टेवर्नियर ने गोलकोंडा में हीरे की खदानों की भी यात्रा की थी। टेवर्नियर ने 1675 में Les Six Voyages de Jean Baptiste Tavernier नाम से अपना ट्रैवल मेमोआ पब्लिश किया था, जिसमें उन्होंने भारत में हीरे की खानों के बारे में विस्तार से बताया है। उन्हें ब्लू डायमंड की खोज के लिए भी जाना जाता है, जिसे बाद में उन्होंने फ्रांस के किंग लुई द फोर्टीन्थ को बेच दिया। टेवर्नियर के बाद इतालवी ट्रैवलर निकोलाओ मनुची ने सेवनटीन्थ सेंचुरी में भारत की यात्रा की थी। शाहजहां की डेथ के बाद मुगल काल के इतिहास को जानने के लिए उनका ट्रैवल मेमोआ एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। निकोलाओ मनुची। निकोलाओ मनुची इटली के वेनिस शहर के निवासी थे। वे 1656 के आसपास केवल 17 साल की उम्र में भारत आए थे। मनुची एक सेल्फ मेड डॉक्टर थे। मेडिसिन में इंटरेस्ट होने के कारण उन्होंने भारत में डॉक्टरी का पेशा अपना लिया था। उन्होंने दारा शिकोह की आर्मी में आर्टिलरी मैन के रूप में भी काम किया था।
उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट में औरंगजेब से युद्ध में हारने के बाद दारा शिकोह के ब्रूटल एंड को अपनी आँखों से देखा था। दारा शिकोह की मृत्यु के बाद उन्होंने काफी समय तक मुगल कोर्ट के लिए काम किया था, लेकिन बाद में मुगलों की नाराजगी के चलते वे मद्रास चले गए थे, जहाँ कैथरीन क्लार्क नामक महिला के साथ शादी कर मनुची यहीं भारत में ही बस गए थे। भारत में रहने के दौरान अपने अनुभवों को उन्होंने अपने मेमोआ स्टोरिया द मोगोर में दर्ज किया। उनके यात्रा विवरण से हमें दारा शिकोह, औरंगजेब, मिर्जा राजा जय सिंह और शिवाजी महाराज के बारे में फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन मिलती है। उनके यात्रा विवरण से हमें मुगल काल की socio political and economic conditions का पता चलता है। भारत आने वाले कई अन्य यात्रियों की तरह उन्होंने भी सती प्रथा का उल्लेख किया है। आइए अब हम देखते हैं कि बर्नियर ने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में भारत के बारे में क्या कहा है। फ्रांसुआ बर्नियर, फ्रांस के निवासी बर्नियर एक doctor, politician, philosopher and historian थे। वे 1656 से 1668 तक लगभग 12 साल मुगल साम्राज्य में रहे। इस दौरान उन्होंने मुगल प्रिंस दारा शिकोह के यहाँ डॉक्टर के रूप में कार्य किया। बर्नियर ने भारत के बारे में अपने experiences travels in the Mughal empire नामक बुक में पब्लिश किए। बर्नियर ने मुगल एम्पायर की राजनीतिक साजिशों और दारा शिकोह एवं औरंगजेब के बीच चल रहे उत्तराधिकार युद्ध का विस्तृत उल्लेख अपने मेमोआ में किया है। उत्तराधिकार युद्ध के बाद बर्नियर ने मुगल बादशाह औरंगजेब के शासनकाल में कश्मीर से बंगाल तक की यात्रा की थी। बर्नियर ने अपने यात्रा वृत्तांत में मुगल एम्पायर की सोशल एंड इकोनॉमिक कंडीशंस का European social and economic conditions के साथ कंपैरेटिव एनालिसिस किया है और लगभग हर मामले में भारत को यूरोप से पिछड़ा हुआ बताया है। जैसे बर्नियर ने भारत में एस्टेट को भूमि का मालिक बताया है, जिसकी वजह से भारत में फार्मर्स को एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को इंक्रीज करने के लिए कोई प्रोत्साहन नहीं मिलता था। इसके विपरीत यूरोप में फार्म लैंड की ओनरशिप इंडिविजुअल फार्मर्स के पास थी, जिसके चलते वे फार्म लैंड की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए नई-नई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट करते थे। बर्नियर के अनुसार यूरोपियन फार्मर्स की तुलना में भारतीय किसानों की स्थिति खराब थी। इसी तरह भारत में हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को लेकर उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि उन दिनों भारत में हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री में डिक्लाइन हो रहा था। उनका कहना था कि स्टेट द्वारा मुनाफे का अधिकतर भाग विभिन्न टैक्सेस के जरिए वसूल कर लेने के कारण शिल्पकारों को टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के लिए कोई प्रेरणा नहीं मिली थी, जिसकी वजह से यूरोपियन शिल्पकारों की तुलना में भारतीय शिल्पकारों की इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं थी।
हालाँकि बर्नियर यह भी कहते हैं कि दुनिया भर से आने वाले व्यापारी गोल्ड और सिल्वर देकर भारतीय उत्पादों को हाई प्राइस पर खरीदने के लिए तैयार रहते थे। बर्नियर के इस ऑब्जर्वेशन से हमें भारतीय समाज के ऐसे विरोधाभास का पता चलता है जिसके दोनों ही पक्ष सही हैं, क्योंकि एक तरफ तो भारतीय शिल्पकार पीढ़ी दर पीढ़ी अर्जित की गई स्किल से ऐसे उत्पादों का निर्माण करते थे जिनकी दुनिया भर में मांग थी, लेकिन उत्पादन की यह प्रक्रिया अपने आप में एक पिछड़ी हुई व्यवस्था थी जिसमें एक तरफ तो किसी भी प्रकार का टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन बहुत धीमी गति से होता था और दूसरा शिल्पकारों के उत्पादों की बिक्री का अधिकांश प्रॉफिट मीडिएटर्स ले जाते थे, जिससे शिल्पकारों की इकोनॉमिक कंडीशन खराब ही बनी रहती थी। कंक्लूजन्स। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि भारत की वेल्थ से आकर्षित होकर फिफ्टींथ सेंचुरी में कई European travellers ने भारत की यात्रा की थी। इनमें से कुछ इंडिविजुअल कैपेसिटी से ट्रेड करने के लिए भारत आए थे और कुछ यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज द्वारा यहां अपॉइंट किए गए थे। इस दौरान उन्होंने भारत की राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक स्थिति के बारे में जो कुछ भी देखा और सुना, उसे उन्होंने अपने यात्रा वृत्तांतों में लिखा है। European travellers के ये ट्रैवल अकाउंट हमें मध्यकालीन भारत का आँखों देखा हाल सुनाते हैं। इस प्रकार भारत के मध्यकालीन इतिहास के बारे में जानने का ये एक बेहतरीन सोर्स है, परंतु हमें इन ट्रैवल अकाउंट्स का प्रयोग सावधानी के साथ करना चाहिए, क्योंकि कई बार इन लोगों ने सुनी सुनाई बातों को बढ़ा चढ़ा कर लिखा है। European travellers द्वारा लिखे गए यात्रा वृत्तांतों का एक सिग्निफिकेंस और है। इन ट्रैवल अकाउंट्स की सहायता से यूरोप के लोगों को भारत की economic wealth, social and political structure की वीकनेसेस और बैकवर्डनेस के बारे में पता चला। इसी वजह से यूरोपियन कंपनीज भारत में टेरिटोरियल गेन और भारत को कॉलोनाइज करने के लिए बेहतर पॉलिसीज डेवलप करने में सक्षम हो सकी थी। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।